जूनियर एनटीआर की हीरोइन बनने से पहले इन धासु एक्टर्स संग छाई जानवी। देवरा से पहले देख लीजिए ये अंडररेटेड फिल्में। दोस्तों, janhvi kapoor बॉलीवुड की बेहतरीन एक्ट्रेस बनने की कतार में लगी हुई हैं। बॉलीवुड की युवा एक्ट्रेस janhvi kapoor बीते सालों के साथ अपने अभिनय कौशल को और निखार रही हैं। अब जल्द ही एक्ट्रेस देवरा पार्ट वन में जूनियर एनटीआर के साथ नजर आएंगी। इस फिल्म का लोगों को बेसब्री से इंतजार है। फिल्म में दोनों के बीच रोमांटिक केमिस्ट्री दिखने वाली है और इसकी झलक भी सामने आई है। इससे पहले भी janhvi kapoor ने कई और दमदार एक्टर्स के साथ अपने अभिनय से छाप छोड़ी है। धड़क अभिनेत्री ने पार्थवी की भूमिका में एक सजीव प्रस्तुति दी थी जो प्रेम के लिए समाज की मान्यताओं का मुकाबला करती है। इस फिल्म में janhvi kapoor की जोड़ी ईशान खट्टर के साथ नजर आई थी। दोनों की ये डेब्यू फिल्म थी, लेकिन इसके बाद भी इनकी अदाकारी दमदार थी। रूही में janhvi kapoor काफी अलग भूमिका में नजर आई थी। रूही का किरदार एक निर्दोष लड़की का था जिसे एक आत्मा ने वश में कर लिया था। इसके बाद वो विचित्र हरकतें करने लगती है। इस फिल्म में janhvi kapoor के साथ राजकुमार राव और वरुण शर्मा नजर आए थे। इस फिल्म की कहानी एक हॉरर कॉमेडी थी। जी हाँ, Gunjan Saxena the Kargil girl में janhvi kapoor ने रियल लाइफ किरदार निभाया है। इस फिल्म में उनके पिता की भूमिका में पंकज त्रिपाठी भी उनके साथ नजर आए थे। गुड लक जेरी में janhvi kapoor एक युवा महिला की भूमिका में अपने कौशल का प्रदर्शन करती हुई दिखाई दी, जो अपराध और धोखाधड़ी के जाल में फंस जाती है। उनकी अदाकारी ने फिल्म को गहराई और मानवीयता प्रदान की। इस फिल्म में उनके लव इंटरेस्ट के तौर पर साहिल मेहता नजर आएंगे। इस फिल्म में सुशांत सिंह और सौरभ सचदेवा जैसे दमदार एक्टर्स भी हैं। जी हाँ, janhvi kapoor की फिल्म उलझ हाल ही में रिलीज हुई है। इस फिल्म में वो सुहाना भाटिया की भूमिका में नजर आई, जो कि एक युवा आईएफएस अधिकारी की भूमिका में एक मजबूत और साहसी महिला है। इस फिल्म में उनके अपोजिट गुलशन देवैया नजर आए हैं। दोनों की जोड़ी को काफी पसंद किया जा रहा है। फिलहाल दोस्तों, इनमें से कौन सी फिल्म आप देखने वाले हो और कौन सी फिल्म आपने पहले देखी है और आपको janhvi kapoor की एक्टिंग कैसी लगती है, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और तमाम बॉलीवुड गॉसिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।